तो अब हम क्या करेंगे मैं आपको एक situation बताऊंगा जिसको आपने imagine करना है और उसके बाद में अगर अंदर से आवाज आए तो खुल करके celebrate करना है अपनी सीट पर उचलना है गूदना है तालिया बजानी है असना है रोना है जो मन कर रहा है वो करना है लेकिन खुल के करना है अपनी आखें बंद कर सकते हैं आप लगा तो situation ये है कि हर एक की life में कोई न कोई एक ऐसा सपना होता है जिसके लिए वो जी रहा होता है जो उसके मन में होता है कि अगर ये सच हो गया तो बस मज़ा जाएगा यार life में मज़ा जाएगा आपकी life में वो कुछ भी हो सकता है हो सकता है कोई world tour पे जाना हो आपको हो कि या life में एक बार में को world tour पे जाना है हो सकता है कोई बहुत छोटा सा सपना हो कि एक मेरा अपना घर हो जहाँ पर मेरी फैमली हो, मेरे पेरेंट्स हो किराए का ना हो, अपना घर हो जहाँ पर मैं सब के साथ में हो और खेल रहा हूँ छोटा सा हो, एक बेडरूम का हो दो bedroom का हो लेकिन अपना घर हो वो हो सकता है कि मेरा अपना एक business हो जहांपर मैं बैठा हूँ मेरा cabin हो और बाकी सब पूरी team हो और मैं अच्छे से एक business कर रहा हूँ कुछ भी हो सकता है तो जो भी है आपका वो सपना उसको याद करने की कोशिश करो और अपने आपको imagine करो उस situation में कि अगर आपका सपना है world tour का तो imagine करो आप Switzerland में हो अपनी family के साथ में और आप घूम रहे हो अगर business है तो imagine करो आप एक chair पे बैठे हो जहांपर आसपास पूरी आपके team बैठी है और आप meeting ले रहे हो आगे का plan बना रहे हो कि मैं क्या करूँ पा आपको एक चीज़ और समझने है कि इस time पे वो power जो सपने को सच कर सकती है सिर्फ वो एक power चाहे आप उसको भगवान बोलो चाहे energy बोलो चाहे belief बोलो चाहे कुछ भी बोलो वो अभी इस moment में आपको देख रही है आपको देख रही है तो आप जो लोग आँखे खोलने के बाद में अपने पूरे मन से celebrate करने वाले हैं उनका वो सपना सच होगा जो बे मन के करेंगे उनका कभी नहीं होगा मेरे से लिखवा करके रख रख रहे हैं कि अगर आप उसको celebrate करने लग गए तो अटोमाटिकली सच हो जाएगा अगर रोज इस चीज को करने लग जाओ अपने आप ही हो जाएगा आपको कुछा अपने की जरुवत ही नहीं तो अपने आखे खोल सकते हैं और सेलिबरेट कर सकते हैं कि अजिसें लगती है ना इसी में जिल्दकी चुपी है बागी सब तो सेमें मरेवे लोग हैं अगर हम जिंदकी जी रहे हैं जिंदकी किसले मिली है जीने के लिए ना बैठ कर गे उदास हो कर कर अपना टाइम किनने के लिए तो नहीं कि हाँ अब 20 साल बच्चे हैं जल्दीगी, अब 10 साल बच्चे है, अरे 5 रहे गए, अरे 5 दिन रहे गए है, तब जागेंगे, क्या तब करेंगे इस तरीके से चलिबरेट, सपने में ही सही, आपका सपना सस्तो हुआ है, बहुत बड़ा मुवमेंट है, बड़ा मुवमेंट है, बड बस इस फीलिंग को पकड़ करके रखना है लाइफ में तहीं पर भी आप गो एक चीज सोची भी थी ये चीज हो गई गाले लगा है और ये थाना दर केलेबरेट कर रहा है मज़ा आगया जी लिया जिंदगी बस यही है जिंदगी झाले जिंदगी